PagarBook एप्लीकेशन में अटेंडेंस के अनुसार ही आपका सैलरी कैलकुलेट किया जाता है। जैसे कि अगर स्टाफ एबसेंट है तो उस दिन का उन्हें पेमेंट नहीं मिलेगा। अगर वो हाफ डे पे है तो उन्हें आधे दिन का सैलरी मिलेगा, और अगर वो प्रेजेंट है तो उस दिन का उनको फुल पेमेंट जाएगा। इसके साथ ही आप उनका ओवर टाइम ऐड कर सकते हैं या फिर फ़ाइन ऐड कर सकते हैं। अगर आपने पेड लीव पे क्लिक किया हो तो आपके स्टाफ का उस दिन का पेमेंट डिडक्ट नहीं होगा। आवरली स्टाफ के लिए अगर उन्होंने पंच इन नहीं किया हो तो उस दिन उनको एबसेंट माना जाता है। पंच इन करने के बाद उनका पंच आउट टाइम मैंडेटरी है, ताकि ये पता चल सके कि उन्होंने टोटल कितने आवर्स कंप्लीट किया है, ताकि उनका सैलरी जनरेट हो पाए। अगर पंच आउट नहीं किया जाएगा तो उनका सैलरी नहीं बनेगा। आवरली स्टाफ का सैलरी उनके नंबर ऑफ वर्किंग आवर्स पर डिपेंडेंट होते हैं, तो उनके टोटल पेएबल आवर्स को उनके पर आवर रेट से मल्टीप्लाई किया जाता है, जिससे कि उनका सैलरी बनता है। फॉर एग्जांपल, यहाँ पे हंड्रेड रुपीज़ पर आवर है और इसे इलेवन आवर्स से मल्टीप्लाई किया गया है, जिससे कि उनका टोटल सैलरी वन थाउजेंड वन हंड्रेड बन के आया है। मंथली स्टाफ का सैलरी उनके पेएबल डेज से बनता है। फॉर एग्जांपल, अगर स्टाफ का सैलरी थ्री थाउजेंड है और आपका salary calculation logic thirty days पे रेस्ट्रिक्टेड है, तब अगर आप तीन हज़ार को तीस दिन से डिवाइड करें तो उनका सैलरी हंड्रेड रुपीज़ पर डे बन के आता है। और अगर आप हंड्रेड रुपीज़ को number of payable days against staff से मल्टीप्लाई करें तो उनका सैलरी एट हंड्रेड बनता है।